Friends, क्या आप भी गर्मियों में दाकू बनके घर से बाहर निकलते हो, मतलब इसके बिना और इसके बिना तो बिल्कुल निकला ही नहीं जाता एक टाइम आता था जब मैं भी डाकू बनकर ही निकलती थी करते बाहर मतलब जब मैं गुडगाओं में रहती थी ना तो मैं गुडगाओं से डैली जब भी भी आती थी बाइक पर हम लोग आते थे मैं और मेरी हस्बंट तो मैं फुल-on डाकू बनके आती थी मतलब face को चुननी से cover कर लेना, चश्मा लगा लेना, full gloves पहनना, socks पहनना, फिर अपने shoes पहनना ताकि मुझे tanning वगर की problem ना हो आज की इस video में मैं आपके साथ share करने वाली हूँ ऐसी simple बड़े काम की चीज जो आपके बहुत काम आएगी चीज तो ये क्या है, मैं आपके साथ कुछ simple सी tips शेर करने वाली हूँ जो time to time मैंने अपनी life में आजमाई है और बहुत सही काम करती है सबसे पहली चीज भई इन दोनों चीजों को तो टाटा बाय बाय कर दो, देखो क्या होता न हम लोग इन्हें अपने face पे cover कर लेते हैं पर जब गर्मियों में sweating इतनी ज्यादा होती है इसकी वज़े से क्या होता है हमारी sweating अच्छे से absorb तो होती नहीं है, हवा लगती नहीं तो आपको acne और pimples की problem start हो जाती है, अगर आप दुपट्टा बांधते भी हो, अपने face पे डाकू बनते भी हो, तो इस बात का ध्यान रखेगा कि आप तो दुपट्टा यूज कर रहे हो, वह 100% cotton का, जैसे कि मेरे पास अभी cotton का दुपट्टा है, नॉर्मल cotton के को या फिर जो हते हैं, दूसरे fabrics उन्हें use मत कीजेगा, वह एक तो आपका sweat absorb नहीं करते, उपर से आपकी skin पे जब रब होते हैं, तो आपको rashes वगारा की भी problem हो सकती है, pimples, acne तो आएंगे ही आएंगे, तो इन चीजों को तो बिलकुल टाटा, बाई बाई, गुडबाई, कर दीजिए, मैं अगर मेरी बात करूँ, मैं जब भी भी घर से बाहर जाती हूँ, और बाहर से जब घर आती हूँ, तो एक काम मैं करने की कोशिश हमेशा करती हूँ, मैं cotton लेती हूँ, और थोड़ा सा कच्चा दूद लेती हूँ, उसमें dip करके अपने face को clean करती हूँ, द क्लिंजिंग मिलक का तो आपने नाम सुनाई होगा या तो आप उसे खरीद लो बट कौन पैसे लगा है, घर में जो दूद आ रहा है रोज, दो चम्मस दूद हम अपने ले भी रख सकते हैं, तो उस दो चम्मस दूद में अपने cotton को डुबाना है और अपने face को clean करना है, आपकी आखे फटी की फटी रह जाएंगी, इतनी काली हो जानी है ना आपकी ये जो cotton ball है ना, बहुत ही ज़्यादा काली हो जानी क्योंकि इतनी धूल मिट्टी आपके पास आच चुकी है ना, अब क्या होगा अगर आप face wash करोगे तो आपकी skin की वो मिट्टी तो निकल जा देखो दूद में जो होता है ना, उसमें fat भी होता है तो वो आपकी skin को clean तो करता ही है, साथ के साथ moisturize भी करता है, जी हाँ, एक चीज़ आप क्या कर सकते हो, आप rose water में है तो अभी इस अपने fridge से निकाल के लाई हूँ, गर्मियों में मैं आपने rose water को या अपने toner को रखत हो जाते हैं और बहुत ही सही लगता है, आँखों में जलन की problem बहुत जादा होती है गर्मियों में, तो आप cotton ले सकते हो, इस तरीके से वैसे तो cotton balls भी आती है, cotton pad भी आते हैं, बट मैं तो क्या करती हूँ, जो हम घर में पूजा के लिए रूई लाते हैं, उसमें सोड़ी को रख लिया ना, rose water वाली, आपकी आखों में कभी भी जलन की problem नहीं होगी, क्योंकि धूप इतनी जादा है कि आखों में मिट्टी भी घुसती है ना, और गर्मी की वज़े से भी, आपकी आखे बहुत जादा red भी हो सकती है, और आखों में बहुत जादा जलन भी हो सकती है, तो rose water को use करना बिल्कुल भी मत बूलिये, आप इसे as a toner भी use कर सकते हो, और अपनी आखों को ठंडा ठंडा cool cool करने के लिए भी use कर सकते हो, मुझे ऐसा लगता है कि और ते ना, अपने बच्चों के लिए कुछ भी ले सकती है, अपने हस्बंड के लिए कुछ भी ले सक बता है UVA और UVB rays से, पता है आपको बहुत अच्छी बात क्या है, घर में चार लोग है, चारो के skin type अलग अलग है, आप क्या करें, चार अलग अलग sunscreen ले, नहीं भाई नहीं कोई tension वाली बात नहीं है, इसे आप try कर सकते हो, क्योंकि यह है all skin type, इसमें किसी भी तरीके की artificial fragrance नहीं है और preservatives भी नहीं है, 99% natural ingredient से यह बना है, कई ओरतों को लगता है कि हम तो घर पर ही है, हमें sunscreen लगाने की जरूत क्या है, तो मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि आप घर पर हो या घर से बाहर हो, minimum sunscreen आपको apply करना चाहिए, जिसमें हो SPF 30 की goodness, अगर मैं आपको इसका texture दिखाऊ, इसका texture बहुत ही अच्छा है, बिल्कुल भी white cast यह नहीं छोड़ता है, लगा लिया और पूरा मूँ ही सफेद हो गया, इसके साथ ऐसा कुछ नहीं है, मैं आपको इसका texture दिखाती हूँ जरा सा, बहुत ही runny texture है इसका, तो यह blend भी बहुत अच्छे से हो जाता है, यह आप देखिए, और मेरी skin हो चुके है, बिल्कुल बाहर जाने के लिए ready, lotus organics है, 25 साल पुराने brand lotus herbal का एक sub brand, आज मैं आपके साथ share कर रही हूँ, lotus organics hydrating gel mineral sunscreen, SPF 30, जो कि आपकी skin को बचाता है UVA और UVB rays से, इसमें किसी भी तरीके के preservatives और artificial fragrance नहीं है, और all skin type product है यह, यह sunscreen आपको देता है, chemical free sun protection, this product is 99% natural, 100 gram के आपको इसकी quantity मिलती है, 3 साल के आपको इसकी shelf life मिलती है, 100% vegetarian product है, और cruelty free है, texture के अगर मैं बात करूँ तो आप देखी सकते हो, इसका texture बहुत runny है, इस वज़े से यह बहुत ही अच्छे से न, absorb हो जाता है आपके skin में, और बिलकुल भी white cast यह नहीं देता है, 100% certified organic extract से यह बना है, इसमें किसी भी तरीके के parabens, petroleum, sulfate नहीं है, और यह है एक cruelty free product, और एक चीज और मैं use करती हूँ, मैं आपके साथ share करना चाहती हूँ, इसे मैंने local market से लिया था, या फिर मैंने online मंगवाया था, मुझे याद नहीं है, उस time तो मुझे यह बड़ा weird सा feel हो रहा था, बट गर्मियों में यह believe me बहुत अच्छा काम आता है, मैं इसे fridge में रख द जबर्दस वाली नीन आने वाली है, अगर आपको puffie eyes की, या फिर swelling feel होती है, जब आप सोके उठते हो, तो आप एक minute के लिए या दो minute के लिए इसे apply जरूर कीजिए, यह बिल्कुल वैसा ही feel होता है, जैसे हम अपने face पे बरफ को rub करते हैं न, ice rub करते हैं, बट ice को पकड़ का न, कुछ face बड़ा ठंडा ठंडा होने वाला है, make up करने से पहले भी मैं गर्मियों में इसे use करती हूँ, इससे फायदा क्या होता है, इससे जो sweating होती है न, make up करने के बाद वो नहीं होती है, पोर्स जो है, वो थोड़ से शांत हो जाते हैं, थोड़ से बंद हो जाते हैं इसके वादे sweating वगरा की problem नहीं होती, तो इस तरीके की चीज़े आपके पास गर्मियों में जरूर होनी चाहिए, कई लड़कियों को बड़ा शॉक होता है, हर टाइम बाल खोल के रखने का, सर्दियों के लिए तो वो तब भी ठीक है, बट गर्मियों में मैं अगर आपको आप अपने skin पे तो sunscreen लगाते ही हो, बट क्या बालों पे भी sunscreen लगाते हो जो उसको जलने के लिए छोड़ दिया, नहीं न, हम अपने बालों पे किसी भी तरीके का sunscreen वगरा तो apply नहीं करते हैं, तो अगर हम अपने बालों को हमेशा खोल के रखते हैं, तो वो बहुत जल्द बना के रख सकते हो, खोल के अगर आप regular रखोगे तो गर्मियों में जल्दी आपके बाल खराब होते हैं, एक simple tip में आपके साथ और शेयर करना चाहती हूँ, गर्मियों में जब आप अपने ले कपड़े खरीदते हो ना, तो एक बात का आप ध्यान रख सकते हो, मैं थोड़ से क्या होता है, वहाँ पर tanning बहुत जाद होती है, और क्योंकि हमें दिख नहीं रही है, तो जब हम अगली बारी कोई deep neck वाली dress बहनते हैं, तो वो सारी tanning अलग से ही जमकती है, तो मैं क्या करती हूँ, गर्मियों में इस तरीके के collar वाले या फिर गला बंद वाले पहनने की prefer करती हूँ, ताकि क्या होगा, यहां तक तो मैं sunscreen लगा लूँगे न, तो मेरी वो neck पे tanning वाली problem नहीं होगी, smart हूँना मैं, मुझे लगता है मैं smart हूँ, तो आप भी इन सभी tips को try कर सकते हो, इसका link में आपको दे दिया description box में, बहुत ही सही मुझे लगता है य white weight texture है, instantly absorb हो जाता है आपकी body में, अभी भी मैंने लगार का है, कहीं से भी white cast आपको feel नहीं हो रहा होगा, कई sunscreen ऐसे हो तो लगाने के बाद, या तो sweating बहुत जादा होने लग जाती है, या फिर आपको white लगने लग जाता है आपका face, बट इसके साथ ऐसी कोई problem आपको नही होगी, 99% natural ingredients से ये बना है, तो आप definitely इसे try कर सकतो, इसका link में आपको description box में दे दिया है, try करना चाहते हो तो definitely try जरूर कीजेगा, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like जरूर कीजेगा, अगर अभी तक आपने मुझे Instagram पे follow नहीं किया है, तो follow जरूर कीजेगा, देखो म वहाँ पे जाके मुझे follow जरूर कीजेगा, बहुत कम followers हैं मेरे, मतलब बड़ा दिल दुपता है मेरा जब मैं अपने Instagram को open करके देखती हूं और एक भी नया followers नहीं आया होते, तो please मुझे follow जरूर कीजेगा, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like जरूर कीजेगा, thank you, thanks for watching, bye